राची से बड़ी खबर जहां आधिवाक्ताओं ने आज काला बिला लगा कर कार्या किया है बतादे कि सविल कोट के आधिवाक्ताओं ने आज काला बिला लगा कर ने आएक कार्या किया है इस प्रोस्टेक्ट को लेकर सभी अधिवक्ताओं रे अपना समर्थन देते हुए काला बिल्ला लगाया राची डिस्ट्रिक्ट बार असेसियेशन के महा सचिफ संशय विद्रोही ने सरकार के आद्वोकेट प्रोटेक्शन आक्ट चल्द लागू करनी की मांग की है उन्होंने कहा है कि लोगर कोट के अधिवक्ताओं का मुवक्किलों से लगतार आमा सामना होता है ऐसे में अधिवक्ताओं के जान का खत्रा बना रहता है इसलिए अधिवक्ताओं के सुरक्षा के लिए आद्वोकेट प्रोटेक्शन आक्ट लागू होना चाहिए के लिए सरकार तक पहुंचाने के लिए बात को रखने के लिए हम लोग आज काला बिला लगा हैं आने वाला दीन में हम लोग काला बिला और पोस्टर और बैनर लेकर हम लोग प्रोटेस्ट के लिए फ्रायराल चौक तक जाएंगे और उसके बाद भी अगर सरकार के पास में ये बात नहीं कूलती है तो हम लोग जो है इसको जो है संसद तक में मुखी मंत्री निवास तक में चाहिर राजिपाल के पास में भी धरना प्रदसन देने का काम करेंगा के लिए साथ पर हमारे साथ फोन लाइन पर राच्री से संबादाता राहूल बने हुए हैं राहूल काफी लंबे समय से अधिवक्ता जो है अपने प्रोटेक्शन आक्ट की मांग कर रहे हैं लेकिन इस और सरकार का कोई ध्यान नहीं है पिछले बार भी हमने देखा था काफी की तूल पकड़ा था इस मामले ने लेकिन वापिस से अब अधिवक्ताओं ने आज रकाला बिला लगा कर नाइक कार्यस्त किये हैं जी इस इस तरीटे से लगातार काफी दूमों ने लेकिन आ रहे हैं राजस्तान डेस का प्राइला राजय जहां पर इडिवक्तिक्स प्रक्ष्ट्ट्रेक्शन इंड लागू हो चुका है आज राजस्ताओं पर अधिवक्ताओं पर जानले में ठीवक्तिक्स प्रक्ष्ट्ट्रेक्शन एक लागू हो चुरों बहुत को है और आज जो है की सरकार का ध्यान आकष्ट कराने के लिए शभी अधिवक्ताओं ने काला बिला लगा कर अपके नयाइक कारियों हमें विर तो आगे आंदोलन की रूप देखा तैयार कर बड़ा आंदोलन किया जाएगा तो आपको बता दें कि आज राचे सिविल कौर्ट में सभी अधिवक्ताओं ने काला बिला लगाकर नयाएक कार्य किया है अधिवक्ताओं की ओर से की जा रही है